कि नमस्कार अंतर्राष्ट्री योग दिवस्की आप सभी को बहुत बहुत शुब काम रहें को रोना संकट के बीच इस बार का योग दिवस्की पहले जैसा नहीं है लेकिन बड़े से बड़े संकट के बीच नया रास्ता बनाना यही तो मनुष्य का स्वभाव है रुकने ठकने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है और इसलिए इस बार का योग दिवस्की इतने ही उत्सा से मनना चाहिए हां आप जरूरी दिशान दिर्देश का पालन करते विये योग दिवस्क बनाएं इसलिए इस वर्ष अंतर्राष्ट्य योग दिवस्की थीम योगा एड होम एड़ योगा बिवस्की इतने हैं इसलिए इस वर्ष्ट। फैमिली यह बहुत जान बुचकर के विशेत तैक किया गया है घर पर योग परिवार के साथ मिलकर के योग आज की परिस्तिति में आपको निरोग रहना बहुत आवशक है और उसमें योग प्राणायम जरूर मदद करेगा अपनी इम्मिनेटी के लिए योग करिए अपनी एनर्जी बढ़ाने के लिए योग करिए अपने आत्म विश्वास के लिए योग करिए अपने आत्म बल के लिए योग करिए अपना उत्सा बढ़ाने के लिए योग करिए और अपने मन की शान्ति के लिए भी योग करिए साथियों, बीते पांच वर्षों में पूरा विश्व योग से जुड़ा है, योग ने पूरे विश्व को जुड़ा है, अब इस अंतरराश्टिय योग दिवस को हमें अपने परिवार के स्वास्त के लिए पूरी तरह समर्पित करना है, हम खुद योग करें और दूसरों को भी प्रेरित करें, ताकि हमारा परिवार और हमारा समाज स्वस्तर है, हम सभी ये जानते हैं कि अभी तक दुनिया में कहीं पर भी, कोविड नाइंटीन कोरोना वाइरस की वैक्शिन नहीं बन सकी है, इसलिए इस समय स्ट्रॉंग इम्मुनिटी ही हमारे लिए, हमारे परिवार के लिए, बहुत बड़ा सुरक्षा कवच है, यही हमारा बोड़ी गाड़ है, इस सुरक्षा कवच को बनाने में योग हमारा बहुत विश्वस्तनिय साथी है, मैंने अहाल के दिनों में लोगों को योग से जुड़े अपने वीडियो पोस्ट करते देखा है, कई लोग 21 जुन को कैसे घर में योग दिवस मनाएंगे, इसे लेकर भी बहुत कुछ लिख रहे हैं, वीडियो भी पोस्ट कर रहे हैं, इस वैश्विक महामारी के बीच यह बहुत सकारात्मक संकेत है, मुश्किलों में मुश्कराना, संकट के समय में संयम, ये भी तो हम योग से ही सिखते हैं, आप योग करें, खुब योग करें, स्वस्त रहें, शांत रहें, प्रसन रहें, एक बार फिर आपको योग दिवस की बहुत-बहुत बधाई, बहुत-बहुत शुप कामनाएं, धन्यवाद. झाल